एक ऐसा स्मॉल कैप फंड जो सिर्फ तीन साल में 300% ग्रो कर गया। अब दोस्तों ये small cap, mid cap, large cap funds क्या होते हैं, तो आज हम आपको इस वीडियो में इसका पूरा फंडा बताएंगे विद money fundas. तो दोस्तों मैं हितेश गुप्ता आज आपको बताने वाला हूं कौन सा म्यूचुअल फंड आपको ज्यादा रिटर्न दे सकता है, किस म्यूचुअल फंड में ज्यादा रिस्क है। अब दोस्तों जो पूरा गेम है ये रिटर्न का है, चाहे उसको आप प्रॉफिट कह सकते हो। तो यहां पर जो हमारा रिटर्न है वो प्रोपोर्शनेट टू रिस्क है, ठीक है। अब इसका मतलब समझना कि अगर कहीं पर आपको 40% का रिटर्न मिल रहा है, ठीक है, कहीं आप इन्वेस्ट करो वहां पर आपको 40% का रिटर्न दिखाया जा रहा है, ठीक है, तो वहां पर जो आपको रिस्क है वो वेरी हाई है, ठीक है, बहुत हाई रिस्क है उस तरीके के इन्वेस्टमेंट में। कहीं पर अगर आपको 20% के अराउंड का रिटर्न मिल रहा है, ये हम एनुअल की बात कर रहे हैं दोस्तों, ठीक है, तो 20% का मिल रहा है तो ये एक तरीके का एवरेज यहाँ पर रिस्क रहता है। और बिलो आपको 20% मिल रहा है, 10%, 7%, 8%, तो ये यहाँ पर वेरी लो, ठीक है, रिस्क रहेगा। तो यहाँ पर देखो, अगर आप इस इंडस्ट्री में आ रहे हो और आप बहुत ज़्यादा प्रॉफिट की, बहुत ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स की आशा करते हो कि आपको मिले, तो आपको रिस्क भी उतना लेना पड़ेगा। अगर कोई आपको ये बोल रहा है कि मैं आपको रिस्क तो ना के बराबर है, बहुत हाई रिटर्न्स दिलवा दूंगा, तो दोस्तों इस तरीके की आप किसी भी बातों में मत आना, because market जो है बहुत वॉलेटाइल है। यहाँ पर सबसे पहला काम आपको क्या करना होता है, अपनी इन्वेस्टमेंट, अपनी जो कैपिटल है उसको हमेशा सबसे कम से कम रिस्क में आपको इन्वेस्ट करना होता है। यही पहला रूल है, क्योंकि आपको अपने कैपिटल को बचा के रखना है। Because अगर आपने कैपिटल डुबा दिया तो फिर आगे चल के आप किस चीज़ पे कमाओगे, किसको ग्रो करोगे। सिमिलरली जो स्मॉल कैप कंपनीज होती हैं, ठीक है, अगर आप स्मॉल कैप फंड्स में निवेश करोगे तो वहां पर आपको रिटर्न हाई मिलेगा। पहले समझते हैं दोस्तों, तो जो लार्ज कैप है एलसी, ठीक है, तो यहाँ पर जो कंपनीज बीस हजार करोड़ से ऊपर का जिनका मार्केट कैप होगा वो लार्ज कैप में आएंगी, ठीक है। मिड कैप में आएंगी जिनका पांच हजार से लेके बीस हजार करोड़ तक का जिनका मार्केट कैप के बीच में होगा वो सब आएंगी मिड कैप कंपनीज के अंदर। और स्मॉल कैप के अंदर आएंगी जिनका लेस देन पाँच हजार करोड़ से नीचे का मार्केट कैपिटल होगा। अब दोस्तों यहाँ पर जितनी बड़ी कंपनीज में आप लगाओगे वहां पर आपको ज़्यादा सिक्योरिटी मिलेगी, वहां रिस्क कम होगा, because बड़ी-बड़ी जो कंपनीज होती हैं जिनके ऊपर देश में इकोनॉमीज चल रही होती हैं, उनमें एकदम से पैसा डूब जाना या बिल्कुल ख़त्म हो जाना वो लगभग इम्पॉसिबल होता है दोस्तों। वहाँ तो पूरी इकोनॉमी की इकोनॉमी चल रही है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर अगर रिस्क कम है तो यहाँ पर रिटर्न भी थोड़ा सा कम आता है, बट पैसा ज़्यादा सेफ रहता है। जो मिड कैप है, अब यहाँ पर रिस्क थोड़ा बढ़ा तो यहाँ पर आपको रिटर्न भी ज़्यादा मिलेगा as compare to large cap. और स्मॉल कैप कंपनीज में अगर पैसा लगाओगे तो यहाँ पर रिस्क ज़्यादा है तो रिटर्न भी बहुत ज़्यादा है, because देखो लार्ज कैप वाली कंपनीज तो एक स्केल पे आ गई हैं, अब वो वहाँ से उनका डबल होना, तिगना होना, चौगना होना, उसमें टाइम लग सकता है। मैं नहीं कह रहा हो नहीं सकती, but it can take time और लंबा समय लग सकता है। बट स्मॉल कैप कंपनीज जो हैं वो भी तो चाहती है ना कंपनीज कि हम मिड कैप में आए और लार्ज कैप में आए, तो वहां पर स्कोप बहुत है उनके ग्रो होने का। बट कंपनी जैसा बिजनेस करती हैं, कंपनी जैसा रिस्क लेती हैं, वो रिस्क आपके संग भी जुड़ा हुआ है। अगर कोई कंपनी में आपने पैसा लगा रखा है स्मॉल कैप में, ठीक है, और उस वो उसने बहुत अच्छा रिटर्न और बहुत अच्छा उसने ग्रो करा आने वाले पाँच साल के अंदर, तो हो सकता है आपका पैसा दुगना, तिगना, चौगना या ज़्यादा भी हो सकता है। बट ऐसा भी होता है जो स्मॉल कैप कंपनीज होती हैं उनमें से कुछ कंपनीज बहुत ख़राब परफॉर्म करें या दिवालिया हो जाएं, तो हो सकता है कि आपका पैसा ज़ीरो भी हो सकता है। तो इसलिए यहाँ पर रिटर्न के चांसेस अगर बहुत ज़्यादा हैं तो यहाँ पर रिस्क भी है। तो आज आपको समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों इसमें एक एग्जाम्पल लेते हैं कुछ कंपनीज का, जैसे कि लार्ज कैप के अंदर हमारा जो रिलायंस है, ठीक है, वो आ गया, और रिलायंस के साथ साथ कोल इंडिया आ गया, तो ये हमारी लार्ज कैप कंपनीज हो गई। मिड कैप के अंदर हमारा एक्सिस बैंक आ गया, कोटक बैंक आ गया, कोटक आ गया। स्मॉल कैप के अंदर डेल्टा कॉर्पोरेशन, ठीक है, ओजीवन फाइनेंस, तो इस तरीके की कंपनीज आ गई। अब आप खुद सोचो कि रिलायंस और कोल इंडिया जैसी कंपनी खत्म हो जाए तो ये इम्पॉसिबल सा लगता है, यहाँ पर हमारा पैसा ज़्यादा हमें सेफ लगता है, ठीक है। एक्सिस बैंक, कोटक, ये भी बहुत बड़ी कंपनीज हैं, यहाँ पर भी रिस्क कम है, ठीक है, as compare to small finance. तो यहाँ पर हमारा पैसे बढ़ने रिस्क थोड़ा सा कम है, मतलब यहाँ पर ज़्यादा है as compare to large cap, तो यहाँ पर हमारे जो रिटर्न आने का चांस भी ज़्यादा है, because her company, हर अच्छी कंपनी अपने आप को टाइम टू टाइम ग्रो करना चाहती है। तो अगर कंपनी ग्रो होगी, उनका मैनेजमेंट अच्छा होगा, वहाँ पर रिटर्न्स अच्छे होंगे, पिछले के सालों में जो जो उनके रिटर्न्स है, ग्रोथ जो आ रही है वो अच्छी होगी, पॉजिटिव होगी, तो आपको लॉन्ग टर्म में बेनिफिट ही मिलेगा और अच्छा बेनिफिट मिलेगा। बट स्मॉल कैप के अंदर कंपनीज हो सकता है आपने ऐसी भी हो जिनका नाम ही ना सुना हो, तो उनके आप लोगों को कहीं पर भी इन्वेस्ट करने से पहले कंपनी की हिस्ट्री, बैकग्राउंड, उनका जो जो भी बैलेंस शीट वगैरह होती है, उनका ट्रैक रिकॉर्ड होता है, उनके प्रॉफिट्स, उनकी ग्रोथ क्या रही, उनके रिटर्न क्या रहे, हर चीज़ को सोच समझ के आपको स्मॉल कैप कंपनीज में पैसा लगाना चाहिए। और फंड तो जब आप इन्वेस्ट करते हो तो वो हमेशा डिस्ट्रीब्यूटेड होना चाहिए कि अगर आपके पास लाख रुपए है तो कितना परसेंट इसमें लगाएं, एल लार्ज कैप में, कितना मिड में, कितना स्मॉल में, ताकि आपको ऑन एन एवरेज पैसा सिक्योर भी रहे और रिटर्न भी अच्छा है। तो अगर ये सब भी आप सीखना चाहते हो कैसा हो, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ताकि इतनी इंपॉर्टेंट वीडियोस और स्टॉक मार्केट का पूरा कोर्स आप अच्छे से सीख पाओ और अपनी स्टॉक मार्केट की जर्नी को शुरू कर पाओ। Thank you for watching Money Fundas.